नमस्कार आज के बेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि कन्या रासी वालों का आज का दिन यानी की 31 जुलाई 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीबन में क्या क्या होने वाला है तो जानने के लिए बेडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 31 जुलाई 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है दुआदसी नक्षत्र है जेस्ठा पक्ष है सुक्ल पक्ष दिन है सुक्र बारे आज के दिन सुर्य उद्य हो रहा है पंच बज के 42 मिनट में सुर्य अस्त हो रहा है साथ बज के 12 मिनट में रितू है वर्सा आज का दिन काल है 13 घंटे 30 मिनट 16 सिकेंड का महिना है स्राबन आज के दिन सुब समय सुरू होता है 12 बजे पीम से 12 बज के 50 मिनट पीम तक असुब काल सुरू होता है 8 बज के 24 मिनट एम से 9 बज के 18 मिनट एम तक दुबारा है 12 बज के 54 मिनट पीम से 1 बज के 48 मिनट पीम तक आज के दिन राहु काल सुरू होता है 10 बज के 45 मिनट एम से 12 बज के 27 मिनट पीम तक दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्य साली रंग, भाग्य साली अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें, सुनें और फॉलो करें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आपको लाइक करना होगा इस चैनल को आपको सब्सक्राइब करना होगा और इस वेडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके आज के दिन के धन सम्पती के बारे में दोस्तों पैसों के दृष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए सामाने से बहुत जयादा नीचे है धन संपती के मामले में आज के दिन आपका ग्रह, आपका नक्छत्र, आपका साथ नहीं देगा इसलिए आज के दिन आपको पैसे बचाने पर जोड़ देना होगा आपके पास जो पैसा हो उस पैसे को आप बचाने का प्रयास करें यह आपके आज के दिन के लिए और आने वाले शमय के लिए बहुत जयादा आवस्यक है वैसे अगर आपके श्वास्त की और देखा जाए तो श्वास्त के दिश्टी कोन से भी आपका शमय सामानने रहेगा आज के दिन अपने श्वास्त के प्रती आपको लापडवाही बरतने से बचना होगा क्योंकि आज के दिन अगर अपने श्वास्त का ध्यान आप नहीं रखते हो तो आने वाले शमय में आपको पड़ेशानी का शामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके घर पड़िवार की बात करें तो पड़िवारिक जीवन के दृष्टी कोन से आपका शमय अच्छा बीतने वाला है आज के दिन अपने घर पड़िवार में सभी लोगों के शाथ अपने संबंध को आप मजबोत करने का प्रयास करें आपके घर पड़िवार वालों की जो जरूरते हों उनके जरूरतों को आप पूरा करने का प्रयास करें अपने घर वालों के सुख और दुख में आप उनके भागीदार बने उनके पार्टनर बने अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आने वाले शमय में आपके घर पड़िवा द्रिष्टी कौन से भी आपका शमय बहुत ही जियादा बिहतर और सांदर है आज के दिन आप रोमेंटिक खयालों में सपनों की दुनिया में बिचरन करने वाले हैं और इस वजह से आज के दिन आपके प्रेम शंबंध में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगी वैसे अगर आपके कामकाज की बात करें तो कामकाज के द्रिष्टी कौन से आपका शमय शामाणने से थोरा सा नीचे है आज के दिन अगर अपने कामकाज में अपने काडिय छित्र में आप किसी भी विक्ती को पार्टनर्सीप में लेना चाहते हैं तो पार्टनर्सीप में ज आप जानने का प्रयास करें और सारी जानकारी प्राप्त करने के बाद ही उस विक्ती के साथ आप पार्टनर्सिप में काम करें यह आपके आज के दिन के लिए और आने वाले समय के लिए बहुत ज्यादा आवश्यक है इसलिए इस बात को आज के दिन आपको याद रखना आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है पांच यानि की फाइब आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है केसरिया और पीला इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बहतर होगा तो उपाई बहुत ही जयादा सामाने और आसान है एक मंत्र है आज के दिन आपको उस मंत्र का जब करना है वो मंत्र है ओम सूर्ज नाराय नाय नमो नमह ओम सूर्ज नाराय नाय नमो नमह इस मंत्र का जब आज के दिन अगर आप करते हो तो आपका शवय सांदार हो जाएगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को आप हड़ जग सेयर कर दें धन्यवाद जेसी आराम